नमस्कार नमस्कार दर्सकू आगए का कईसन है बढ़िया से हैं रम मुस्कुरा इसे रहे हैं कि रन्भी कपूजी न अलिया भट को तान असा कहें हैं अब काहें मिया भी मैं तो छोटी मोटी नोग जोग चलती रहती है तो हमको कुछ पुरा ने कि सयादा गया था तो फिलहा न अईसा का हुआ कि आईसे बोल दी और का चल रहा हमको तो इन दोनों की चोड़ी बहुत ही पसंद है पहले तो हम बता दे उपर से न लड्डू बना के भी भेज़े हैं आलिया को का न मा बनने वाली है न हमने बोला कि जम कर खाओ जम कर एक दम तो हम तो भेज दिये ते फि बधाई भी दिये ते उसको खुबा सिर्वात दिया आने वाले बच्चे को उसको और लड्डू भी हम बोले खतम होते ही फोन करना और लड्डू बना के भेज़ेंगे न तुमको अब फिलाल का हुआ है दोनों की दिचू दिखाते है चलिए रनबीर कपूर ने आलिया भट को तानाशा कहा क्योंकि उन्होंने कहा कि अगर वह उन्हें अपना निर्देशन नहीं करने देंगी तो वह परिशान होंगी जी हां कुछ दिनों पहले अपनी नई रिलीज शम्शीरा का प्रचार करती हुई रनबीर कपूर ने एक दिन एक फिल्म निर्देशित करने की इच्छा व्यक्त की और यहां तक की संकेत दिया कि उनकी पत्नी अभिनीता नर्माता आलिया भट इसका निर्मान कर सकती है के साथ नर्माता बन रही है जिसमें वह भी अभिनय भी कर रही है नेट्फिक्स फिल्म में शिफाली शा और विजय वर्मा भी है बता दे कि फिल्म के ट्रेलर लॉंच के दौरान आलिया से रनबीर की एक फिल्म के निर्देशन की बारे में पूछा गया तो नहोंने कहा हम नहीं मुझे तुम्हारी जरुरत है पर तुम्हें कत्या चारी हो इससे पहले एक इंटर्व्यू में रनबीर कपूर ने बताया था कि लोगडाउन के दौरान मैंने कहानी लिखी जो मुझे बहुत पसंद आई लेकिन मेरे पास वो हुनर नहीं है कि मैं जाकर उस कहानी को लोगों के साथ शेयर कर सको और उनकी सथ फिल्म Bana सको लेकिन हाँ निर्देशन प्रोडक्शन से ज्यादा मेरी विशलिस्ट में है खयर मेरी पतनी एक निर्माता है और एक बहुत अच्छी निर्माता है तो शायद वो मेरी फिल्म का निर्मांद कर सकती है बता दे डार्लिंग जालिया का पहला प्रिडुक्शन वेंचर है जिसे वह अपनी कमपनी इंटरनल संशाइन के ज़र ये सपोर्ट कर रही है फिल्म का निर्मान शारुख खान की कमपनी रेड चिलिज एंटेटेन्मेंट कर रही है अप्रिडर लॉंच इवेंट में आलिया ने ये भी बताया कि शारुख कैसे बोर्ट में आए उन्होंने कहा शारुख ने मुझसे कहा मैं आमतोर पर सहर निर्मान नहीं करता लेकिन इससे आपके लिए यादो के लिए करूँगा बिल्कुल पिचिंता ना करें बहुत मजा करेंगे बता देगे ये फिल्म पाच अगस को रिलीज होने वाली है और इस का निर्देशन जस्मीत केरिन ने किया है खेर इस खबर में तो बस इतना ही है आपको यह खबर कैसी लगी हमें कॉमेंन सेक्शन में जरूर बताईएगा दोस्तों अब का है ना दर्सको फीलम का ट्रेलर देखके तो हम तो इतना पसंद आया ना हम को हम तो जल्दी से बेट कर रहा है कि कब फिलम को देखेंगे देखेंगे फिर चर्चा करेंगी कि आप भी देखिएगा हम भी देखेंगे फिर बड़ा बर से चर्चा करेंगे का कहते हो फिलाल तो जाते हैं लेकर आते हैं नई खबर तो कहीं जाईएगा नहीं मने रहीएगा अंटी के साथ चैराम जी किदर सको